नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर नीति कपूर और आप सबका स्वागत है महर्षि कृपा शक्ति आयुर्वेदा में। आज हम चर्चा करने वाले हैं ब्रोंकियल अस्थमा यानी कि दमा की। ब्रोंकियल अस्थमा एक एलर्जिक डिसऑर्डर है जिसमें हमारी सांस की नलियों सुकड़ जाती हैं, कंस्ट्रिक्ट हो जाती हैं। एलर्जेंस की वजह से हमारी सांस की नलियाँ हाइपर रिएक्टिव हो जाती हैं, उनमें सूजन आ जाती है और उनका डायमीटर कंस्ट्रिक्ट हो जाता है। एलर्जेंस कई तरीके के हो सकते हैं, लाइक धूल, मिट्टी, प्रदूषण, परफ्यूम हो सकता है या अगरबत्ती का धुआं भी हो सकता है। नलियों के सुकड़ने की वजह से कई तरीके के लक्षण इस बीमारी में देखने को मिलते हैं, जैसे कि सांस का बहुत ज़्यादा फूलना, सांस लेने में तकलीफ़ होना या फिर बहुत तेज़ खांसी आना और एक तरीके सांस लेते वक्त एक तरीके की साउंड का आना जिसे हम वीजिंग बोलते हैं, वीज़ होना बोलते हैं, छाती में जकड़न होना, इस तरीके के कई लक्षण अस्थमेटिक पेशेंट्स में देखने को मिलेंगे। अब दोस्तों मैं आपका इसका उपाय बताती हूँ कि कैसे अस्थमा से बचा जाए। अस्थमा से बचने के लिए मेनली एलर्जन से ही बचना होगा, क्योंकि हर पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है उसको किस चीज़ से एलर्जी है। लाइक किसी को धूल से होगी, किसी को मिट्टी से होगी, किसी को प्रदूषण से होगी। तो हमें कंस्ट्रक्शन वाली साइट पे जाना अवॉइड करना चाहिए। अगर जाना भी है तो मास्क पहन के जा सकते हैं। गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं तो गाड़ी का शीशा ऊपर करके ड्राइव करें। दोस्तों मेरे द्वारा बताए गए कोई भी लक्षण आप में या आपके परिवार में मिलते हैं तो हमारे दिए गए नंबरों पर ज़रूर संपर्क करें। हमारी संस्था महर्षि कृपा शक्ति संस्था एक ऐसी संस्था है जो आयुर्वेदिक चित-, आयुर्वेदिक चिकित्सा पद्धति पर आधारित है और पिछले 20 सालों से ऐसे रोगों का इलाज बिना किसी साइड इफ़ेक्ट्स के कर रही है। अगर आपको कोई समस्या है तो आप हमारे नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, हमारे नीचे दिए हुए नंबरों पर कांटेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों मेरे द्वारा ब-, दिखाई गई वीडियो, मेरे द्वारा बताई गई जानकारी से आपको कोई भी सहायता मिली हो तो हमारी वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ना भूलें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।